बिग बॉस 13 घरवालों को लगा सबसे बड़ा जटका सिधार्थ शुकला हुए शो से बाहर बिग बॉस 13 बिग बॉस 13 में अब कुछ ऐसा होने वाला है जिससे प्रशंसकों का दिल तूट सकता है सोशल मीडिया पर 4 दिसंबर को दिन भर स्टेट स्ट्रांग सिधार्थ ट्रेन करता रहा इस बीच ऐसी खबर आई है जो न केवल घरवालों को हिला कर रख देगी बलकि सिधार्थ के प्रशंसकों को भी परेशान करेगी 4 दिसंबर को बिग बॉस खत्म होने के बाद एक प्रोमो दिखाया गया था इस प्रोमो को देखर ऐसा लग रहा था बिग बॉस ने पारस चाबड़ा को घर से बेघर कर दिया इस वीडियो का असली सच क्या है वो अब सामने आ गया है इस सच से सिध्धार्थ शुकला सिध्धार्थ शुकला के प्रशंसकों का दिल तूटना निश्चित है इंस्टाग्राम पर खब्रीन यूज ने एक पोस्ट साजा किया है इस पोस्ट के मताबिक सूत्रों की माने तो बिग बॉस से पारस चाबड़ा नहीं सिध्धार्थ शुकला बेघर होंगे ऐसा इसलिए क्योंकि टाइप हाइड की बज़य से उनकी तब्वियत बेघर रही है इस पोस्ट की अमर उजाला पुष्टी नहीं करता है अगर ऐसा होता है तो बिग बॉस का पूरा खेल पलट जाएगा वहीं सिध्धार्थ के बाहर जाने से सबसे बड़ा जटका शेहनाज को और गिल को लगेगा शुक खत्म होने के बाद 4 दिसंबर के प्रोमो में भी दिखाया गया था कि शेहनाज रो रही होती है तभी आसिम उनसे बात करने आते हैं और वो कहती हैं कि उन्हें सही में उससे प्यार है अगर सिध्धार्थ के शो के जाने की बाद कम फर्म होती हैं तो इसका सही मतलब यह हो सकता है कि शेहनाज सिध्धार्थ शुकला के प्यार में डूब चुकी है शो में शेहनाज सिध्धार्त शुकला की सबसे करीबी हैं वह उनकी हर चीज का ध्यान रखती हैं यहां तक की बेट भी शेर करती हैं जिस तरह से शेहनाज सिध्धार्त का ख्याल रखती है ठीक वैसे ही सिध्धार्त भी उने लेकर बहुत भावुक हैं अगर शेहनाज उनसे नाराज हो जाती हैं तो वे उन्हें खुद मनाते हैं इसके साथ ही दोनों शो में एक दूसरे के साथ मस्ती मजाख करते रहते हैं इससे पहले सोशल मीडिया पर सिधार्थ रोने वाली तस्वीरें वायल हुई थी जिसके बाद स्टेट स्ट्रांग सिध हार्थ करने लगा था हाला कि शोटे लिकास्ट होने के बाद पता चला कि ऐसा कुछ नहीं था